2.3.5 क्या अम्ल और क्षार विद्युत का चालन करते हैं? आइए इसे समझने के लिए एक क्रियाकलाप करें। क्रियाकलाप छः। 100 ml का एक बीकर लेकर उसमें 50 ml तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लें। दिए गए चित्र के अनुसार एक रबर कॉर्क पर दो आलपिन लगाकर बीकर में रख दीजिए। चित्रानुसार आलपिनों को 9 वोल्ट की एक बैटरी, टॉर्च के एक बल्ब तथा स्विच को तांबे के तार के माध्यम से जोड़ दीजिए। क्या बल्ब जला? इसी प्रक्रिया को तनु सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन के साथ दोहराइए। क्या बल्ब अब भी जला?
बच्चों, हमने कक्षा नवमीं में आयनिक यौगिकों के साथ एक क्रियाकलाप किया था, जिसमें हमने आयनिक यौगिकों के जलीय विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित की, जिससे विद्युत बल्ब जलने लगा था, यानी कि उसमें विद्युत चालन संभव है। क्या लगता है आपको, अम्ल और क्षार में भी विद्युत चालन संभव है? चलिए करके देखते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम अम्ल लेते हैं। ये मेरे पास है तनु HCl, ठीक है, और ये है रबर की कॉर्क, जिसमें हमने ये देखिए कील को इस प्रकार लगाया हुआ है और ये तार इसमें संयोजित है। तार में ये एलईडी बल्ब भी लगाई हुई है। अब हमें इसमें विद्युत धारा का प्रवाह करना है, तो यहाँ पर ये है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, जिससे हम 12 वोल्ट की विद्युत धारा इसमें प्रवाहित करेंगे। तो चलिए धारा प्रवाह करते हैं। विद्युत धारा का प्रवाह करने के लिए ये हो गया स्विच ऑन। देखिए तो एलईडी बल्ब जला क्या? नहीं जला। अब हम एक काम करते हैं, ये लेते हैं इसे रबर के कौर को इस प्रकार इसमें डालिए कि जो कील का कुछ हिस्सा जो है वो तनु HCl में डलना चाहिए, डूबना चाहिए, ठीक है। ये देखिए, अब आप देख रहे हैं, देखिए एलईडी लाइट जो है वो जलने लगी। देख रहे हैं बच्चों? तो हमने देखा, इसे हम इस प्रकार यहाँ रख देते हैं। ये देखिए एलईडी लाइट जल रही है। तो इस प्रकार हमने देखा कि अम्ल में भी विद्युत चालन संभव है, क्योंकि अम्ल में आयनीकरण होता है। अब एक काम करते हैं, फिर से अब हम ले लेते हैं क्षार। तो अब हम इसके क्षार के साथ करेंगे इसी क्रियाकलाप को। तो हमने क्षार के रूप में ले लिया ये सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, और फिर से वही प्रक्रिया करनी है, तो विद्युत धारा का प्रवाह करना होगा। तो ये कर लिया स्विच ऑन। देखिए अभी लाइट नहीं जल रही है, ठीक है। तो अब ये वापस से जाएगा अंदर, किसमें? सोडियम हाइड्रोक्साइड में, और बिल्कुल उसी प्रकार कि वो जो कील है वो सोडियम हाइड्रोक्साइड में थोड़ी डूबनी चाहिए। देखिए बच्चों, लाइट जल गई।
इसका मतलब अम्ल और क्षार दोनों में आयनीकरण होता है और इसलिए दोनों में विद्युत का चालन संभव है।
कक्षा नौवीं में हमने क्रियाकलाप के द्वारा समझा है कि आयनिक यौगिकों के जलीय विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर बल्ब जलने लगता है। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि आयनिक पदार्थ विलयन में अपने आयनों में विभक्त होकर विद्युत का चालन करते हैं। इसी प्रकार उपरोक्त क्रियाकलाप में अम्ल और क्षार के विलयन द्वारा विद्युत चालकता यह प्रदर्शित करती है कि अम्ल और क्षार का भी आयनीकरण होता है।